वीडियो को देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा नए वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें।
हेलो students, आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम टॉम सॉयर चैप्टर से एक्सरसाइज फाइव को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे और इस एक्सरसाइज के अंतर्गत हम objective type question and vocabulary के जो क्वेश्चंस हैं उनको हम सॉल्व करेंगे। आइए देखते हैं इस एक्सरसाइज को और सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। आइए सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चंस हैं उसको हम सॉल्व करते हैं। Complete the following statements with the most suitable choice. कह रहा है नीचे के जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं उसको जो मोस्ट परफेक्ट चॉइस हो उसको चुन करके इसको कंप्लीट करना है। तो देखेंगे पहला, when Aunt Polly looked behind her Tom, जब आंट पॉली ने पीछे देखा तो टॉम ने क्या किया, rushed out of the house, घर के बाहर भाग गया। Sat silently in the house, घर में बैठ गया। तो हम जानते हैं कि वो rushed out of the house, वो घर के बाहर भाग गया। तो इसी को ये वाला जो होगा आपका ऑब्जेक्टिव में जो ये ए जो है वो सही है और इसको हम कंप्लीट करेंगे। Tom rushed out of the house, इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, टॉम वाज हर, टॉम उसका था, क्या था, ब्रदर सन, सिस्टर सन। हम जानते हैं कि ये सिस्टर सन सही है तो हो जाएगा Tom was her sister's son, इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। थर्ड क्वेश्चन देखें, टॉम वाज, टॉम क्या था, लेजी, सुस्त था, नॉटी, शरारती था। ये जानते हैं कि शरारती था, तो Tom was N A U G H T I, इस तरह से ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन है वो सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन टू देखें, point out the true and false statements in following. कर रहा है जो ट्रू एंड फॉल्स, सही और गलत के जो स्टेटमेंट्स हैं उनके सामने ट्रू और फॉल्स को हमको इंगित करना है। तो लिखेंगे टॉम्स पेरेंट्स आर डेड, कर रहा है टॉम के माता पिता मर चुके थे, तो ये सही है, इसलिए इसके सामने हम लिख देंगे ट्रू। नेक्स्ट देखें, he is always up to some mischief, वो हमेशा कुछ ना कुछ गलतियां करता रहता था, मिसचीफ्स मिसबिहेव करता रहता था, तो ये भी सही है, तो इसको भी हम लिख देंगे true. Aunt Polly never wanted to punish him, Aunt Polly उसको कभी भी सजा नहीं देना चाहती थी, तो ये अब ट्रू है कि फॉल्स है, इसको आप देखेंगे तो ये फॉल्स है क्योंकि वो उसको सजा देती थी, तो लिख देंगे F A L S E false. इसके बाद देखेंगे Aunt Polly always loved him, Aunt Polly उसे हमेशा प्रेम करती थी, प्यार करती थी टॉम से, तो ये सही है, इसलिए इसके सामने लिख देंगे हम true. Next question, Tom was not very clever, Tom बहुत होशियार चतुर नहीं था, ये गलत है, वो बहुत चतुर था, इसलिए इसको हम लिख देंगे false. इस तरह से ये भी जो क्वेश्चन है वो सॉल्व हो जाएंगे। ये आपके क्वेश्चन पेपर्स में आते हैं, इसलिए मैं इसको यहाँ पे सॉल्व कराने का प्रयास कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, find out the words from the text which have the following meanings. The first letter of each word is given as a hint. कह रहा है पाठ से उन शब्दों का पता लगाइए जो नीचे के जो ये स्टेटमेंट्स दिए गए हैं उनके अर्थ को बताते हैं। और फिर कह रहा है the first letter of each word is given as a hint. कह रहा है उस शब्द का पहला अक्षर वहाँ पर हिंट के रूप में दिया गया है, यानी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जिसे हम कहते हैं, यानी एक वाक्य के लिए एक शब्द का प्रयोग हमें करना है। तो हम पहले पहला देखते हैं, ए वाल और hedge for keeping out intruders. कह रहा है जो बाहर के लोग हैं, यानी जिसे हम घुसपैठियों के लिए जो दीवार बनाई जाती है उसे हम क्या कहते हैं। और एफ मतलब दिया है उस अक्षर का नाम जिससे इसका आंसर आना है। तो एक दीवार जो बाहरी लोगों के लिए बनाया जाता है उसको हम चार दीवारी कहते हैं, बाउंड्री वॉल कहते हैं, जिसके लिए किताब में आपके फेंस का इस्तेमाल किया गया है, इसलिए हम इसको लिखेंगे F E N C E. Fence मतलब होता है चार दीवारी, ठीक है। उसी तरह देखेंगे to draw a deep audible breath to express grief. गहरे दुख को व्यक्त करने के लिए जब तेज सांस ली जाती है तो उसको क्या कहते हैं। तो इसके लिए आप देखेंगे कि आपकी किताब में एक शब्द का इस्तेमाल किया गया है, यस से है, जिसे हम कहते हैं S I G H E D, इसका अर्थ होता है गहरी सांस ली, तो इसलिए इसका हो जाएगा साइट। अब तीसरा देखेंगे a vessel to carrying liquid. कह रहा है एक ऐसा बर्तन जिसमें लिक्विड यानी तरल पदार्थ को ले जाया जाता है, तो उसके लिए क्या इस्तेमाल किया गया किताब में, तो बी से है तो इसको किया गया है B U C K E T, bucket. Bucket मतलब होता है आपका बाल्टी, तो इस शब्द का इस्तेमाल आपके बुक में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, to cause a person to suffer for fault और गिल्ट। एक व्यक्ति जो गलती करता है उसके लिए क्या है, उसके लिए यहाँ पर देखेंगे जो इस्तेमाल शब्द किया गया है पनिश, सजा दिया जाता है, तो क्या हो जाता है P U N I S H M E N T, punishment. Punishment मतलब उसकी सजा दी जाती है, ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सराउंडेड ओपन स्पेस, चारों ओर से जो स्थान खुला है तो उसके लिए यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है Y A R D, yard. Yard मतलब क्या होता है आपका आंगन, इस शब्द का इस्तेमाल बुक में किया गया है, तो हम इसको यहाँ पर यार्ड लिखेंगे।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, to take something without one's knowledge. कह रहा है किसी वस्तु को बिना किसी के जानकारी को लेने को क्या कहेंगे, तो उसको हम स्टील कहते हैं। ये स्टील मतलब होता है, देखिए S T E L, steal मतलब चोरी करना। इस तरह से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेंगे। A wall or hedge for keeping out intruders को हम फेंस कहेंगे। To draw a deep audible breath to express grief, उसके लिए हम साइड का प्रयोग करेंगे। A vessel for carrying liquid के लिए बकेट का। To case a person suffer for fault or guilt के लिए प्लस पनिशमेंट्स का, और सराउंडेड ओपन स्पेस के लिए यार्ड का, और to take something without one's knowledge के लिए हम स्टील शब्द का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, give the opposite words of the following. कह रहा है अपोजिट यानी हिंदी में इसको हम कहते हैं विलोम यानी विपरीत शब्द लिखना है, ठीक है, ध्यान देंगे। Give the opposite words of the following, नीचे जो शब्द दिए गए हैं उनके हमको विलोम लिखना है, अपोजिट वर्ड्स लिखना है। तो पहला दिया हार्ड, हार्ड मतलब कठोर होता है, इसके लिए हम लिखेंगे अपोजिट जो वर्ड होगा उसको हम लिखेंगे सॉफ्ट। डेड मतलब होता है मरा हुआ, तो इसके लिए हम जीवित के लिए लिख देंगे A L I V E, alive. Alive मतलब होता है जीवित। फिर दिया है लॉन्ग मतलब लंबा, तो स्मॉल मतलब हो जाएगा छोटा, स्मॉल इसका अपोजिट वर्ड्स हो जाएगा। बेटर है तो बेटर के मतलब होता है उससे अच्छा, इसके लिए हम उससे खराब शब्द का इस्तेमाल करेंगे जिसके लिए होगा W O R S E, worse मतलब उससे खराब। गिव मतलब देना, तो टेक मतलब होता है लेना, तो इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा टेक। इसी प्रकार नेवर का कभी नहीं, कभी नहीं के लिए हम इस्तेमाल करेंगे ऑलवेज यानी हमेशा, यानी A L W A Y S, always का इस्तेमाल। नाउ मतलब अब, और देन मतलब तब होता है तब, तो हम देन का इस्तेमाल कर लेंगे। इसी तरह केयरफुल मतलब सावधान, तो उसी लिए क्या होता है असावधान या लापरवाह के लिए हम इस्तेमाल करेंगे केयरलेस, केयरलेस। इस तरह से हो जाएगा। हार्ड का जो अपोजिट वर्ड है वो सॉफ्ट हो जाएगा। डेड का एलिव, मरा हुआ का जीवित, लॉन्ग का स्मॉल, बेटर का वर्स, गिव मतलब देना, टेक मतलब लेना, नेवर कभी नहीं, ऑलवेज मतलब हमेशा, मतलब अब, देन मतलब तब, और केयरफुल मतलब सावधान, और केयरलेस मतलब असावधान या लापरवाह होता है। इसलिए ये सारे जो आपके वर्ड हो जाएंगे इनको हम अपोजिट वर्ड हैं, यानी इधर लिखेंगे वर्ड और इधर लिखेंगे अपोजिट वर्ड्स, इस तरह से ये लिख लेंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, give the synonyms of the following words, यानी जो नीचे के शब्द हैं उनके सिनोनिम्स लिखना है। सिनोनिम्स मतलब होता है समानार्थी, यानी समान अर्थ वाले, जिसको हम पर्यायवाची हिंदी में जब देखते हैं तो आप पढ़ते हैं पर्यायवाची। उसी तरह से एक एक वर्ड्स इसके लिए लिखना है, यानी इधर है वर्ड्स और इधर आपको लिखना है सिनोनिम्स।
ठीक है, तो सरप्राइज्ड, सरप्राइज मतलब होता है आश्चर्यजनक, जिसके लिए हम इस्तेमाल कर लेंगे एस्टोनिश। ठीक है, सरप्राइज के लिए एस्टोनिश का मतलब होता है आश्चर्यजनक, इस सब का इस्तेमाल करेंगे। प्रॉमिस मतलब होता है वादा करना या वचन करना, तो इसके लिए हम लिख देंगे एश्योर, मतलब भी होता है वचन देना, तो इस शब्द का इस्तेमाल कर लेंगे। लेजी मतलब होता है सुस्त, आलसी, तो इसके लिए आप लिख लेंगे I D L E, idle मतलब भी होता है आलसी, तो ये इसका समानार्थी हो जाएगा। इसी तरह होता है इनफ मतलब काफ़ी, इसके लिए हम एक वर्ड इस्तेमाल करेंगे ए लॉट ऑफ, जिसके लिए होता है पर्याप्त। ठीक है, इसी तरह होता है स्ट्रिक्ट मतलब होता है कठोर, तो स्ट्रिक्ट के लिए हम इस्तेमाल करेंगे रिजिड, रिजिड मतलब भी होता है कठोर। इस तरह से हम देख लेंगे सरप्राइज का एस्टोनिश, प्रॉमिस का एश्योर वचन देना, लेजी का आइडियल यानी आलसी होता है, इनफ का ए लॉट ऑफ यानी पर्याप्त हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह स्ट्रिक्ट मतलब कठोर, तो रिजिड मतलब भी होता है कठोर। इस तरह से ये सिनोनिम्स हो जाएगा। अब ये सारे जो क्वेश्चंस आज सॉल्व कराएं इसको आप अपनी नोटबुक पर नोट कर लेंगे। आज की क्लास में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।